हाई वेल्कम तो यूटूब चैनल मैं हूँ अन्यूत व्यास आपका होस्ट आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमर्सियल इन्वेस्मेंट की और यहाँ पे भी स्पेस्फिक SEO प्रजेक्ट के बारे में बात करेंगे कुछ ready to mobile properties के बारे में भी डिसकस करेंगे कुछ ऐसी properties के बारे में भी डिसकस करेंगे जो आने बाले टाइम में पीशेशन आपको दे सकती हैं तो definitely हर तरीकी की properties को हम डिसकस करेंगे तो उसके लिए करना क्या है कि वीडियो में एंटर्ट बने रहना है SEOs जो होते हैं वो stop come office होते हैं पहले गुर्णाओं के अंदर आपने हुटा के SEOs ही देखे होंगे चाहे आप sector 46 चले जाई है चाहे आप 56 चले जाई है या किसी अदल एरिया में चले जाई है 29 में चले जाई है हर जगे पे हड़ाने SEOs निकाले थे वो SEOs आज की डेट में अच्छा खासा प्रीमियम कमांड करते हैं डेंटल वाइस भी आपको अच्छी आरवाई वहाँ पे मिलती है और SEOs के अंदर ब्रेंड इसलिए भी चला जाता है कि जो सुपर एरिया होता है अल्मूस्ट वही कार्पेट एरिया होता है मतलब जैसे अगर कोई डिटेल मार्केट में आप जाते हो एज ब्रेंड तो अगर आपको रिक्वाइड है 5000 स्कॉर फीट का कार्पेट एरिया तो उसके लिए आपको लेना पड़ेगा 10,000 स्कॉर फीट का सुपर एरिया तो आपका रेंटल तो जाएगा 10,000 की एकॉर्डि लेकिन आपको यूजबल जो एरिया में लेगा 5000 स्कॉर फीट हो लेगा बट एसके अंदर ऐसा नहीं होता है एसके अंदर होता क्या है कि आपका जो एरिया है वो कंप्लिटली आपका है तो वहां पर सुपर और का इस तरीके का डिफरेंस देखने को नहीं ड़ता है दूसर पर और को क्या फाइदा होता है? और को सफेबरा फाइदा पर यह होता है कि ऑनर चाहता तो है कि इंडिपंडेंट बिल्डिंग अपनी बनाना एक कॉमर्शिल लेकिन उसके पास 50 क्रोड, 100 क्रोड पर लगाने तो नहीं है तो यहां पर उसको एक अपटूर्शूटी मिलती बिलते हैं तो definitely आपको जो आरोई है वह भी कमबटिमली अच्छा होता है क्योंकि area wise देखें हैं तो स्कुल जो है 60 स्कॉर यार्ट के भी होते हैं, आपका 100 स्कॉर यार्ट के भी होते हैं, 200 स्कॉर यार्ट के भी होते हैं अगर बात करें, आज हुड़ा के SU की तो आज नए S.E.O.S. उड़ा के नहीं आ रहे हैं जो पुराने सेक्टर से जिनके अंदर S.E.O.S. प्लॉट अलएडी लाँच किये हुए थे वही है अब उन में से कुछ एरियाज में आपको कंस्ट्रक्शन होती दिखने लगी होगी कुछ एरियाज ऐसे हैं जो अलड़ी फॉली डिप्लॉट हो चुके होंगे आज क्या वर्टूटी है तो आज अपॉर्टूटी है प्राइविट डिवलपर्स S.E.O.S. नहीं के आ रहे हैं गुड़गों की अलग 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 लोकिशन पर जितने भी नए सेक्टर्स हैं वहाँ पर आपको S.E.O.S. तो मिलेंगे लेकिन वो प्राइविट डिवलपर्स के मिलेंगे इसकी सुरूबात करी थी इमार्ड में 65 सेक्टर के अंदर जो की गोल्फ कोर्स सेक्टर्स रोट पर लोकिटेड है यहां पर अपने E.B.D. 65 पे नाम से S.E.O. प्लॉट रॉंच किये थे अब यह वो स्टेज आ चुकी है जहां पर इन प्लॉट के अंदर लीजिंग भी हो रखी है कंस्ट्रक्शन सुरू हो चुकी है और सबस्ट ची बात किया है कि यहां पर बहुत सारे प्लॉट ओनर तो ऐसे हैं उन्होंने लीजिंग पहले करनी है उसके बाद टैलेंट के इकॉर्डिंग वो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं फसाड डेफिनिटली जब इमार जैसे डिपलपर का फुजिक्ट है तो फसाड तो कंटोर्ड करेगा ही फसाड कंटोर्ड करने से यह भी होता है कि एक सिमिलर काइं कि इंदर आपने जो है डेंटल के इंदर की सुपर और कार्पिट का डिफिरस एक बहुत बड़ा है किसी भी ब्रेंट के लिए मतलब इने बात करूं तो कुछ-कुछ ऐसी मार्केट है जिनके अंदर जो मेंटिनेंस है वह इतनी है तो तीस रुपर चारीज रुपर की से कंपेर करो तो तीस रुपए तो आपको सुपर पर लगना है तो अगर किसी दूसी लोकेशन पर आपको 1.500 आपको एक चीज़ देखना पड़ेगा, मेरा सजेशन यह है कि जू है रिडी टो मूविन एक्ट नहीं खरीदने चाहिए, बिल्डर्स के स्पेस कोई, क्योंकि उन में क्या है, कि वो कंस्ट्रक्शन इमिलिटली हो जाएगी, और उसके बाद अगर लीजिंग नहीं हुई, तो बड़ी रिक्कता आ जाती है, जैसे आज उनकी लीजिंग नहीं हो रही है, और मेरे को लगता नहीं है, कि अभी तीन-चार साल उनकी लीजिंग हो पाए, यह मैं बड़ा होफुली बोल रहा हूँ, और हो सकता है कि इससे भी कुछ खराब सिचेशन आपको देखने को बिले हैं, तो अगर वो चीज़ आप नहीं चाहते हैं, तो मेरे से जिसम यह है, आप ऐसी यू प्लॉट खरीदे हैं, तो वहाँ पर फायदा क्या होता है, आपने एक तो चाहते हैं, तो वह तो यहां पर ब्रेंड ने एक साल का टाइम मिल जाएगा, अगर किसी औरिजल वुकिंग के प्रजेक्ट में आप जाते हो, उसके पाद आपको कम से कम दो से तीन साल का टाइम मिल जाएगा, करने के लिए भी, तो वो टाइम आप इसलिए भी रख सकते ह हैं, उस एरिया के अंदर हलचल होगी, हो सकता है कि कोई ब्रेंड वहां पर इसलू करते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं कि जहां पर ब्रेंड ने एसलियो प्लॉट खरीदे हुए, बहुत सारे ऐसे ब्रेंड मैं बता सकता हूँ, जिन्होंने अलग-लग लोकिशन पर अल जो को स्पेस है, आपके पास ऐसी अप्लॉट है, आप उनके साथ डिल बनाओगे, उसके बाद आप कंस्रक्शन सुरू करोगे, तो आपका फायदा क्या है कि डेवल से जिस दिन आपकी बिल्डिंग डेडी होगी, उस दिन से आपको रेंटल भी मिल रहा होगा, पहली आज आपके पास एक टाइम है, एक बड़ियर टाइम आपको मिल जाता है, तीन से चाह साल का, जिसके अंदर आपकी प्रॉपर्टी एप्रिशेट भी कर जाएगी, तो इन केस आपको लगता है कि आपको कर सक्शन नहीं करनी है, और आपने आज फ्लॉट खरीदा है, और कल प्रॉट फ्लॉर्स में क्या होता है, कि कई बार कुछ डिवलपर ऐसे होते हैं, जो आपके साथ एसोसेट हो जाते हैं, वो कहते हैं कि ठीक है, कुछ फ्लॉर्स आप रख लीजे, कंस्ट्रक्शन मैं कर देता हूँ, कुछ फ्लॉर्स मैं बेचीनगा, तो उस तरीके की अप होनगा लोगों को, कि एक राइट कंसल्टेंट चूज करिए, कंसल्टेंट आप से पैसा लेता नहीं है, आपका पैसा बचा दीता है, क्योंकि आप एक गलत जगह इंवेस्टमेंट कर लेंगे, और वो इंवेस्टमेंट फसी रहेगी, तो डेफिनेटली आप जो है, ना त दिख रहा होगा, कि भाई, जो जब रिसेल करेंगे, तो यह हमारे थ्रू करेंगे, तो डेफिनेटली वहाँ पे भी हमारी कमिशन बनेगी, और वो अपनी कमिशन के लिए आपको एक राइट कोड़क्ट में ही इंटर कराएगा, जिससे कि वो फ्यूचरिस्टिक रिलेशन आपको भी कहीले कहीले प्रॉफिक दे जाएगा, तो आप चाहते हैं, अगर इन में से किसी अच्छे SEO के अंदर इंटर करना, उसके लिए आप मारे नंबर्स पर कॉल करिए, क्योंकि मैं वीडियो के माद्धियम से आप से जुड़ा हूँ, मैं एज ए कंसल्टेंट भी डेट चाहते हैं, तो चैनल को सब्क्राइब कर लिए, टेंक्यू उगाई